इस वीडियो में हम बात करेंगे पौधों के विभिन्न भागों के विषय में। एक एक करके हम समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, आपके सामने यह एक सरसों का पौधा है, राइट। धरातल के नीचे ये जड़ें हैं, ये तना है, ये पत्तियाँ हैं, ये पुष्प हैं, ठीक है, और ये फल है, राइट। अब एक एक करके हम सबको देखने का प्रयास करते हैं। पेड़ पौधों में जड़, तना, पत्तियाँ, पुष्प तथा फल अलग-अलग अंग हैं। ये मिलकर पूर्ण विकसित पादप को बनाते हैं। पौधों के जमीन के अंदर का भाग जड़ तंत्र तथा जमीन के ऊपर का भाग प्ररोह तंत्र कहलाता है। ये याद रखिएगा, जड़ तंत्र और प्ररोह तंत्र। पहला है जड़। पौधे जमीन द्वारा, पौधे जड़ द्वारा जमीन पर स्थित होते हैं। अपने परिवेश में पाए जाने वाले कुछ पौधे जैसे टमाटर, मटर एवं घास को उखाड़कर उनके जड़ों का अवलोकन कीजिए। आप देखेंगे कि चना मटर की जड़ में एक मोटी जड़ है जिसमें अनेक पतली शाखाएँ निकली हैं। ये मूसला जड़ है। घास में एक ही स्थान से अनेक शाखाएँ गुच्छे के रूप में हैं। यह अपस्थानिक जड़ है। अतः जड़ें दो प्रकार की होती हैं, पहला मूसला जड़ और दूसरा अपस्थानिक जड़। अब देखिए मूसला जड़ के बारे में हम बात कर लेते हैं। मूसला जड़ में एक मुख्य मोटी जड़ होती है जिसे प्राथमिक जड़ कहते हैं। मुख्य जड़ से अनेक पतली शाखाएँ निकलती हैं जिन्हें द्वितीयक जड़ें कहते हैं। इनमें पुनः निकलने वाली शाखाओं को तृतीयक जड़ें कहते हैं। मूसला जड़ जमीन में गहराई तक जाती है और मिट्टी में फैलकर पौधों को मजबूती से स्थिर रखती है। चना, मटर, सेम आदि में मूसला जड़ें पाई जाती हैं। देखिए एक मुख्य शाखा है, बाद में इसकी द्वितीय शाखा और तृतीय शाखा भी निकलती है। तो यह है मूसला जड़। दूसरी है अपस्थानिक जड़। गेहूं, धान तथा मक्के आदि में अपस्थानिक जड़ पाई जाती है। इसमें बीजों से निकलकर मूलांकुर की, की वृद्धि कुछ लंबाई के बाद रुक जाती है और तने के आधार से अनेक शाखाएं रेशों की भांति निकलती जा, निकल जाती हैं। इन्हें अपस्थानिक जड़ें या झकड़ा जड़ें या रेशेदार जड़ें कहते हैं। जड़ें पौधों को भूमि में स्थिर रखती हैं तथा मूल रोम की सहायता से भूमि से जड़, जल तथा उसमें घुले हुए खनिज लवणों का अवशोषण करती हैं। ये देखिए आपके सामने यह अपस्थानिक जड़ है। इस तरह से जहाँ तना खत्म हुआ अनेक शाखाएं एक साथ गुच्छे के रूप में निकल जाएंगी, कोई एक शाखा नहीं होगी। ठीक है, अब आते बात करते हैं जड़ें पौधों को भूमि में स्थिर रखती तथा मूल रोम की सहायता से भूमि से जल तथा उसमें घुले खनिज लवणों का अवशोषण करती है। यानी जड़ का मुख्य काम क्या है? जल का अवशोषण करना और खनिज लवणों का अवशोषण करना। ठीक है, अब देखिए तना।
तना पादप के प्ररोह का सबसे दृढ़ भाग होता है। इसमें इस, इसे स्तंभ भी कहते हैं। प्रारंभ में तने को तने कोमल होते हैं। ये पुराने होकर साक झाड़ी या वृक्ष का रूप धारण कर लेते हैं। तने में गांठ जैसी रचना को पर्व संधि कहते हैं। निकटतम दो पर्व संधि के बीच के स्थान को पर्व कहते हैं। दूब घास, मक्का, बांस, गन्ना आदि पौधों में इसे स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। पर्व दो गांठें गन्ने में होती हैं और बीच का ये जो है पर्व कहलाता है और गांठों को पर्व संधि कहते हैं। पेड़ पौधों में पत्तियों तक पानी, खनिज लवण पहुंचाने की निश्चित व्यवस्था होती है। इनके तने में पतली पतली नलियां होती हैं। इनका संबंध जड़ों से होता है। तनों के द्वारा जड़ों से पत्तियों तक जल का संवहन होता है। तना शाखाओं, पत्तियों, फूल, फल को विकसित होने का स्थान देता है तथा इन सब का आपस में संबंध स्थापित होता है। तने की शाखाओं पर पत्तियां इस प्रकार व्यवस्थित होती हैं कि प्रत्येक पत्ती को सूर्य का प्रकाश मिले। तना जल एवं खनिज पदार्थों के संवहन और भोजन स्थानांतरण का कार्य करता है। अगला है पत्ती। पौधों में आप पत्ती को कैसे पहचानते हैं? पत्तियां प्रायः हरे रंग की होती हैं। पत्ती का वह वह भाग जिससे पत्ती तने से लगी होती है पर्णाधार कहलाता है। पत्ती का चपटा भाग पर्णफलक कहलाता है। पर्णफलक तथा पर्णाधार के बीच डंठलनुमा भाग को पर्णवृंत कहते हैं। सामान्यतः पत्तियों की ऊपरी सतह गहरे रंग की और चिकनी होती है। गहरे रंग द्वारा पत्तियां सौर ऊर्जा का अवशोषण करती हैं तथा चिकनी सतह से प्रकाश की अनावश्यक किरणों का परावर्तन करती हैं। देखिए, ये पर्णाधार है, यहाँ से पत्ती लगी है तने से, ठीक है। ये पर्णवृंत है, तना और पत्ती को जोड़ने वाला, और ये पत्ती है, राइट। ये कायस्थ है छोटा सा। निचली सतह पर खुरदरी उभरी हुई सिराओं का जाल दिखाई देता है। सिराओं की उपस्थिति से पूरा पर्णफलक फैला होता है। सिराओं का जाल पत्तियों द्वारा बने भोजन को पौधे के तने तक पहुंचाने का कार्य होता है। पत्ती की सतहों पर अनेक छिद्र यानी रंध्र उपस्थित होते हैं। इन छिद्रों द्वारा पत्तियां श्वसन, वाष्पोत्सर्जन तथा प्रकाश संश्लेषण जैसे महत्वपूर्ण कार्य करती हैं। अगला है पुष्प। पौधे का सबसे आकर्षक महत्वपूर्ण अंग पुष्प होता है। यह पौधों के तने तथा शाखाओं से लगे होते हैं। तने की शाखाओं पर स्थित कलिकाएं रूपांतरित होकर पुष्प बन जाती हैं। सामान्यतः पुष्प के चार भाग होते हैं, बाह्य दल, दल, पुंकेसर और स्त्रीकेसर। देखिए, एक पुष्प है आपके सम्मुख, राइट। तो सबसे नीचे क्या है? पर्ण वृंत है, फिर बाह्य दल है उससे ऊपर, फिर अंडाशय है, फिर पुंकेसर है, वर्तिका है, वर्तिकाग्र है, दल है, ठीक है।
पुष्प पौधे का जनन अंग है। इसके द्वारा पौधे प्रजनन यानी हम अपनी वंश वृद्धि करते हैं। निषेचन के पश्चात अंडाशय से फल विकसित होता है। फल में एक या अनेक बीज होते हैं। बीज अनुकूलित परिस्थितियों में अंकुरित होकर नन्हे पौधे का निर्माण करते हैं।